अजय नमस्कार आज हैं को टूगाइड और आपको लेखर आया है आरा शहर में अरश हर में हम हैं रमना मैदान में पर्भिलत सिंग पार्क में आज हम पार्क की शैर करेंगे पार्क के बारे में बताएंगे यह आ रहा है सबसे अच्छा यह यूं कहिए कि एक मात्र पार्क है और आगे में एंट्री है और एंट्री साइड में आपको दाहिने हाथ साइड में होगा टिकट गर और बाएं हाथ साइड में आपको आएगा पार्क में जब आप टाइम पास करते हैं तो यहां से स्नैक्स, कोल्ड रिंक्स, कॉफी पगेरे बहुत सारे आइटम्स लेके आप बैठ के खा सकते हैं अपना टाइम पास कर सकते हैं तो यह दोनों सुभी धाई यहां पे हैं यह है यह बड़ा सा तलाब कह लिजिए आप वह है पहले तो इसमें स्ट्रीमर वगेरे भी आप राइड कर सकते थे इसमें अभी फिलहाल नहीं है तो अभी हम देख पा रहे हैं कि गंदगी भी थोड़ी सी ज्यादा होगी है इसमें रख रखाओ का उतना ध्यान नहीं दे पाते हैं लोग यह कंप्लेंड है बागी सीधे आपको सामने में विर्कुवर सिंग स्मारक है तो उनके मुर्ती भी लगाई हुग गई है आईए आपको और भी आगे करते हैं कि अना मुपका तो ग्यादा है तो कि अना मुपका तो ग्यादा है क्या नाम हो आपका तो अब पार्क घूमने आए हैं या फिर पिसी काम से आए हुए थे और यहां पर आ गए हम डॉक्टर भी आए हैं रिपोर्ट में ना था तो इस पार्क को लेके क्या सूचते हैं अब इसे और होना चाहिए जगों पर हमार सूचते तो नहीं होना चाहिए अच्छा उसको भी बताइए क्यों नहीं होना चाहिए देखी रहा या नहीं वह चीज तो अलग है लेकिन अगर नहीं होता तो फिर आप तो सूचते कि कहां बैठें आपको अब हमारे साथ है एक क्या नाम हो असर आपका अनुप कुमार बाबा इस पार्क की उपलब्ददा जो आरा में है सर इसके बारे में क्या सोचते हैं आपके क्या नहीं बात ऐसा है ने कि शुवट के टाइम में छे बजे से ये नौ बजे तक टोटली फ्री रहता है अब कोस्त आपके यहां पर ओलकिंग करते हैं श्रेचिंग करते जो भी करते हैं ये फ्री रहता है और उसके बाद आप किया पर गूम सकते हैं अच्छी चीज इस टीमर है यहां पर यह सब झाल झाल तो बाई गर्मी बहुत है तो अभी हम लोग बदाम शेक का अनंद ले रहें और कैसा रहा हमारा विरकुवन सिंह समारा गारा भोजपुर का ये ट्रिप तो आप बताइएगा और ऐसे ही भोजपुर लेकेस्ट इंफर्मेशन के लिए हमारे चैनल को लाइक और कर आएगा फिलाहाल गर्मी बहुत है अपने खराल जरूर रखिए इश्वर करें कि आप सभी हमेशा खुश रहें और स्वस्त रहें हम यहीं कामना करते हैं विदा लेने का वक्त आ गया है फिर आप से मीलेंगे कहीं पर और तब तक हमें विदा दीजिए बाबाए